कस्मीर के अनंतनाग में अमरनाथ यात्रा पर हुए हमले को लेकर पवन्सिंग का बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि जिस तरह से स्रधालूं पर हमला हुआ वो बड़ा ही निंदनी है अपनी बात चीत के दुरान उन्होंने कहा कि जो स्रधालूं बगवान बोलेनाथ के दर्शनकर के वापस लोट रहे थे उन्हें इस बात का बिलकुल भी एहसास नहीं था कि पहले से घात लगाये दहसत कर इस तरह कि शर्मनाख हरकत करेंगे उन्होंने कहा कि भगवान ऐसे लोगों को सज़़ा दरूर देंगे क्योंकि वो भगवान की नजरों से भाग कर कही नहीं जा सकते पवन सिंग ने कहा कि जैसे ही उन्होंने इस घटना के बारे में सुना उनकी आखें नम हो गई और उन्होंने एक गाना बना दिया उन्होंने कहा कि इस गाने की माध्यम से मैं बताऊंगा कि किस तरह से वो धुकी है और उनका मन कितना विचलित हो गया है सबसे बड़ी बात तो यह है कि पवन सिंग ने सोचल मीडिया पर एक पोश्ट लिख कर सबसे आगरा किया कि वो इस गाने को जरूरत ने क्योंकि इसमें एक दर्द छुपा हुआ है जिसे सुनकर किसी की वियां के नम हो जाएंग नेक्ट नए नियूज रूम से राहूल की रिपोर्ट